Hello and welcome back to the channel. आज की वीडियो हमारी होने वाली है इंटीग्रेट अकाउंट विद inventory के ऊपर। इस फीचर से पहले मैंने आपको जो वीडियो बताई बनाकर दी है वो ज़ीरो वैल्यू ट्रांजैक्शन के ऊपर है। उसमें मैंने बताया था कि आप किस तरह से ज़ीरो वैल्यू ट्रांजैक्शन की एंट्री करते हो, यानी उसमें बताया गया था सबसे पहले आपको Tally Prime ओपन करना था, उसके बाद आपको जाना अकाउंटिंग वाउचर सेक्शन में from the list of vouchers, वहाँ से सेलेक्ट करना पड़ेगा वाउचर आपको परचेज सेल, उसमें आप उस एंट्री को कर पाएंगे। उस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से उसे देख सकते हैं, जिसमें मैंने आपको ये वाला टॉपिक पढ़ाया है, zero value transaction. Zero value transaction पढ़ाने के बाद हमारा अगला टॉपिक होने वाला है, ये इसी का पार्ट है एक्चुअली, ये वाला topic integrate accounts and inventory, एक ये वाला टॉपिक आज हमारे इस वीडियो में कवर होगा और बात करेंगे साथ ही साथ हम इस वाले वाउचर की, जिसे physical stock वाउचर बोलते हैं। तो पहले बात की जाएगी इंटीग्रेट अकाउंट्स एंड inventory की। तो इंटीग्रेट अकाउंट inventory का मतलब होता है जो आपका ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक वाले बैलेंसेज होते हैं उसको हाइड एंड अनहाइड करने का इसका काम होता है। तो किस तरह से काम करेगा, सबसे पहले हमें Tally Prime को ओपन करना पड़ेगा। तो हम आ जाते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। Tally Prime सॉफ्टवेयर को आपको ओपन करना है। ओपन होने में थोड़ा टाइम लगता है इसमें, तो उतना हम वेट करेंगे। इस सॉफ्टवेयर को ओपन हो जाने के बाद आपको क्या करना होगा, कोई कंपनी या तो बनी बनाई कंपनी सेलेक्ट करनी पड़ेगी जिसमें आप अकाउंट्स मेंटेन करते हैं, या आपको कोई कंपनी बनानी पड़ेगी। तो मैं कोई पुरानी कंपनी ले लूँगा जो मैंने बना रखी है। यहाँ से इस कंपनी को शट डाउन करने के लिए आपको जाना पड़ेगा कंपनी वाले ऑप्शन में। इसके बाद आप इसे शट करेंगे और इसे सेव कर देंगे। रिपोर्ट क्लोज करने के बाद आपको जाना होगा, कंपनी वो लेनी है जिसमें आपका स्टॉक्स हो, तो मैं ले लेता हूँ उसमें से परचेज एंड सेल्स वाली एंट्री कोई यहाँ पर आ गया। तो मेरे पास कुछ ना कुछ स्टॉक समरी में होगा बैलेंस में। ये आ गया चालीस पीस का चेयर है, आठ पीस का मेरे पास सोफ़ा सेट है और पंद्रह पीसेस मेरे पास टेबल है। इसी कंडीशन से मैं आपको दिखाता हूँ कि प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर क्लोजिंग स्टॉक के नाम का कॉलम होगा। ये मेन चीज़ है जो हमारे इस फीचर को समझाती है। इसमें बताया गया है कि अगर आपका फीचर यस होगा तो आपका जो ओरिजिनल क्लोजिंग स्टॉक होगा वो शो कराएगा। तो यानी कि मेरा जो क्लोजिंग स्टॉक शो कर रहा है Tally Prime के अंदर, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर शो कर रहा है दो लाख तैंतीस हज़ार छः सौ का। Alt F one button press करके मैं ब्रीफ में देख सकता हूँ, डिटेल्स में देख सकता हूँ कि दो लाख तैंतीस हज़ार छः सौ का कितना Stock Item है।
और बीस हज़ार रुपये का कौन सा Stock Item होगा। साथ ही साथ बता रहा है कि दो लाख एक हज़ार छः सौ का कौन सा Stock Item है और बारह हज़ार रुपये का Stock Item कौन सा मेरे पास है। तो टोटल मिला के दो लाख तैंतीस हज़ार छः सौ का Stock Item मेरे पास है। अब इसकी डिटेल जानने के बाद हम ये चेक करते हैं कि जो मैंने आपको इस टॉपिक के अंदर बताया है कि अगर आपका ये वाला फीचर यस होता है तो आपका original closing stock balance show होता है। तो सवाल हमारा यही है कि किस तरह से वो ओपन होगा, कहाँ पर जाकर ये फीचर देखा जाएगा। तो इस फीचर की तरफ चलते हैं। आप Tally Prime के अंदर आएंगे पहले और यहाँ पर एस्केप बटन से टैली के मेन स्ट्रक्चर इंफॉर्मेशन पे आप आ जाते हैं, जिसको बोलते हैं Gateway of Tally. ये आपका मेन इंटरफेस होता है। यहाँ से आपको जाना होगा फीचर्स के अंदर। आप ऑल्ट के के दबा करके यहाँ से जा सकते हो फीचर्स में, या डायरेक्टली आप बटन प्रेस कर सकते हो एफ इलेवन। तो आपको एफ इलेवन बटन प्रेस करना पड़ेगा। एफ इलेवन प्रेस करने के बाद आपको मिलेगा ये वाला feature integrate accounts with inventory. इसमें बाय डिफ़ॉल्ट आपको यस देखने को मिलेगा और मैंने बताया है आपको अपनी नोट्स के अंदर भी कि अगर आपका ये फीचर बाय डिफ़ॉल्ट यस होता है तो जो आपका ओरिजिनल क्लोजिंग बैलेंस होगा वो यहाँ पे शो कराएगा। अगर आप इस फीचर को नो करते हो तो आपका क्लोजिंग बैलेंस हाइड हो जाता है। मैं आपको शो कराता हूँ। अभी मेरे पास यस फीचर है ये वाला, तो हम चलते हैं स्टॉक देखने के लिए प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। क्लोजिंग स्टॉक मेरे पास ओरिजिनल वाला शो हो रहा है यहाँ पर। अगर हम एफ इलेवन बटन प्रेस करते हैं, आप यहीं से जंप कर सकते हो एफ इलेवन बटन प्रेस करके, और फीचर आपका होगा ये वाला इंटीग्रेट अकाउंट्स विद inventory से यस कर रखा है, इसको मैं नो कर दूंगा अगर, तो यहाँ पर जो एक्शन परफॉर्म होगा वो ये होगा कि आपका क्लोजिंग बैलेंस वाला कॉलम हाइड हो जाएगा आपके प्रॉफिट एंड लॉस वाले परफॉर्म से। तो ये ऑप्शन जो काम करता है किसी भी प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर आपका जो क्लोजिंग स्टॉक का कॉलम आता है उसको शो एंड हाइड करने का काम करता है। कैसे शो होगा, कैसे हाइड होगा, इसका एक ही फीचर है। आप सीधे एफ इलेवन बटन को प्रेस करेंगे, फंक्शन का इलेवन बटन जो होता है हमारा एफ इलेवन करके आता है। इस बटन को दबाने के बाद आपके सामने कंपनी के फीचर्स मिल जाते हैं और आपके सामने अगर ऐसी स्क्रीन नहीं आएगी तो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपके शो मोर फीचर्स यस हैं और शो ऑल फीचर्स भी यस होने चाहिए। एंटर बटन प्रेस करेंगे और यहाँ से इस फीचर को यस करना पड़ेगा। वैसे तो बाय डिफ़ॉल्ट आपको ये यस मिलेगा, बट अगर यस नहीं होता है तो आप इसे यस कराएंगे और एक्सेप्ट कराएंगे, तब जाकर आपका क्लोजिंग स्टॉक यहाँ पे शो करेगा। अगर आपका ये फीचर नो रहेगा तो आपका जो क्लोजिंग स्टॉक का बैलेंस होगा वो यहाँ पर शो नहीं करेगा। ये है इस फीचर का मतलब। I hope आपको ये फीचर क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं अगले फीचर की तरफ।
अगला फीचर होगा हमारा एक वाउचर, जो कि physical stock वाउचर होता है। देखो ऐसा होता है कि जब हमारे पास कुछ सामान रखा हो और सामान में कुछ सामान रखने के बाद भी रखा रखा ख़राब हो जाता है, तो उस कंडीशन में हमें अपने Stock Item को शो डाउन करना होता है। यानी ये फीचर भी काम करेगा, किसी भी रिमेनिंग Stock Item को शो डाउन करने का काम करेगा जिस पे इफेक्ट पड़ता है, और इफेक्टेड पीस जो होते हैं उसको हम अपने स्टॉक से निकाल देते हैं। डिफेक्टिव पीस जो होते हैं, मतलब ये कहलाता है कि अगर आपका कोई पीस है, कोई सामान है, वो रखा हुआ है, वो ख़राब हो जाता है रखा रखा, तो हम उस ख़राब स्टॉक को इसमें से एंट्री करने के बाद रिड्यूस करते हैं। रिड्यूस क्यों होता है? क्योंकि जब कोई सामान ख़राब हो जाता है तो उसका हम यूज़ नहीं कर पाएंगे, उसको हम बेच नहीं पाएंगे, सेल नहीं कर पाएंगे, तो वो सामान स्क्रैप में निकालना होता है। उस सामान की एंट्री हमें इस वाले वाउचर में करनी पड़ेगी, जितना आपका रिमेनिंग है उतना देना पड़ेगा। यहाँ पर एक एग्जांपल दिया गया कि प्रेजेंट स्टॉक मान के चले हम कि हमारे पास बुक्स का ट्वेंटी टू हंड्रेड का स्टॉक्स है और किसी इफेक्टिव, किसी ड्यू की वजह से, किसी फिजिकल कॉज की वजह से, किसी भी फिजिकल कंडीशन की वजह से वो ख़राब हो जाते हैं, तो दस पीस ख़राब हो गए। तो हमें क्या करना होगा, हमें एंट्री पास करनी होगी 190 पीस बुक की, जो physical stock में दिखाना होगा। यानी टोटल पीस 200 हैं इस वाली एंट्री के हिसाब से, 190 हमारे पास बचे हैं क्योंकि 10 ख़राब हो गए। तो ये एंट्री किस तरह से होगी, चलते हैं Tally Prime के अंदर। पहली बात तो यहाँ पर बुक की एंट्री करनी है, तो मेरे पास बुक तो अभी स्टॉक समरी में है ही नहीं, तो बुक्स लाने के लिए पहले बुक्स को परचेज कर लेता हूँ। परचेज करने के लिए एफ नाइन वाउचर होता है, मैं आपको पुरानी वीडियोस में पहले बता चुका हूँ। यहाँ सप्लायर इनवॉइस नंबर के अंदर एंट्री में बिल नंबर आता है, मैं देता हूँ यहाँ बिल नंबर कुछ, बिल नंबर मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ ये वाला। पार्टी अकाउंट में मैं कैश ले लेता हूँ फिलहाल, और मैंने यहाँ पर परचेज की है बुक्स 200। बुक्स जाएंगी मेरी पीसेस में, और एंट्री के बिहाफ पर मैंने दिखाया कि मेरे पास 200 बुक्स हैं। रेट मैं दे देता हूँ फिलहाल इसमें 100 का, और मेरे पास ये परचेज वाली एंट्री हो गई। परचेज हो जाने के बाद क्योंकि मैंने बिल भी बनाया है तो मेरे स्टॉक समरी में शो होगा ये आगे मेरे पास बुक्स 200। हमारे कंडीशन के अनुसार हमारे पास 200 पीस हैं और 10 किसी वजह से ख़राब हो गई, तो 190 की एंट्री पास करनी होगी इस वाउचर में, तब जाकर वो बचेगा 190 का स्टॉक।
Tally Prime में आ जाएंगे, यहाँ से बैक चलेंगे। स्टॉक समरी में दिखा दिया मैंने आपको कि 200 पीस है मेरे पास, यहाँ पर दिख रहा है। अब चलेंगे हम वाउचर्स के अंदर। कंट्रोल के साथ F7 बटन प्रेस करना पड़ेगा, तो कंट्रोल F7 से आपके सामने ये वाला वाउचर ऑन ओपन होता है जिसका नाम physical stock होता है। इसके अंदर हमें पार्टी का नेम वगैरह कुछ नहीं देना, क्योंकि हमने सामान किसी से भी लिया हो, ख़राब हमारे पास आने के बाद हुआ है, तो हम उस सामान को इसमें एंट्री करेंगे। 200 पीसेस अवेलेबल हैं, पर अब बचा कितना, बैलेंस क्वांटिटी, बैलेंस क्वांटिटी बचा 190। बस इसको ऐसे सेव कर देना है। अब स्टॉक समरी में अपने आप 10 पीसेस का रिड्यूस हो जाएगा और स्टॉक बचेगा 190 पीस का। इस तरह से इस वाउचर की यूज़ होता है और इसमें एंट्री की जाती है। देखते हैं अगला फीचर क्या है हमारा। ये एंट्री हमने पास कर दी है। अगला फीचर है इनकम EXPNDITURE और statement of profit and loss account. अब ये क्या करता है कि Tally Prime के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट हमें Gateway of Tally में यह मिलता है प्रॉफिट एंड लॉस का ऑप्शन। अगर हम इसको बदलना चाहें इनकम एंड EXPNDITURE के रूप में तो आपको करना इतना होगा। पहले मैं आपको स्टेप्स दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको ऑल्टर में जाना है, ऑल्टर के बाद लेजर में जाना है, लेजर में जाने के बाद आपको लेना पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस का लेजर। तो चलो हम वही काम पहले करते हैं, ऑल्टर, उसके बाद लेजर, प्रॉफिट एंड लॉस का लेजर बाय डिफॉल्ट आपको बना हुआ मिलता है, इसे बोलते हैं प्री डिफाइंड लेजर। यहाँ से हमें क्या करना होगा, इस फीचर पे ये वाला ऑप्शन यस करना पड़ेगा जिस पर दिया है use as income and expense account. तो ये करेगा क्या कि जो बाहर वाले एरिया में स्क्रीन पर हमें दिख रहा था प्रॉफिट एंड लॉस, यहाँ पर इस जगह पर जो लिखा हुआ रहा है इसका नाम प्रॉफिट एंड लॉस लिखा हुआ रहा है, तो वो दिखा भी रहा है। हम चाहें तो इसे बदल सकते हैं इनकम एक्सपेंस के रूप में, ऑल्टर, लेजर और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। यहाँ से हमें इस फीचर को यस कराना है। यस करने के बाद इसे एक्सेप्ट कर देंगे और अब एस्केप बटन से बाहर आते हुए अब देखेंगे कि उसका नाम बदलकर एक्सपेंस अकाउंट हो गया। पहले था यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, अब हो गया इनकम एंड एक्सपेंस अकाउंट। यहाँ पर कोई भी स्टॉक शो नहीं करेगा। बेसिकली ये एनजीओ वगैरह में इस्तेमाल होता है। एनजीओ में क्या होता है कि पेमेंट आती है डोनेशन के रूप में और जाती है खर्चों के रूप में, एक्सपेंसेस के रूप में। तो डोनेशन आने वाली इनकम यहाँ पर आती रहेगी हमारे पास और जो बचा हुआ होगा वो यहाँ दिखा देगा। फिलहाल तो हमारे पास ऐसी कोई एंट्री है नहीं, तो आप वो एंट्री कर सकते हैं। बाकी इसका यूज़ यही रहेगा कि आप इस वाले फीचर्स को प्रॉफिट एंड लॉस की जगह इनकम एक्सपेंस अकाउंट में बदल सकते हो। वापस सही करने के लिए आप वापस जाओगे इसी ऑप्शन में, ऑल्टर में, लेजर में और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाओगे और ये वाला फीचर आपको नो कर देना है।
तो देख सकते हैं आप यहाँ पर हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आ गया। इस तरह से ये एंट्री हुई हमारे पास। आज हमने पढ़ा है तीन तरह, तीन तरह के फीचर्स Tally Prime के अंदर। पहला तो मैंने बताया आपको कि जीरो वैल्यू ट्रांजैक्शन, मैंने आपको इससे पहले वीडियो बता दिया था। उसके बाद आपका आया feature integrate accounts and inventory, इसके बारे में हमने इसमें डिस्कस किया है। और इसके अलावा हमारा एक वाउचर आया था, physical stock वाउचर। ये वाउचर क्या होता है, क्यों होता है, कैसे इसमें एंट्री की जाती है, वो सब हमने आपको इसमें करके दिखाया। और साथ ही साथ हमारा एक फीचर यूज़ हुआ income expenditure statement instead of profit and loss account. तो ये सारी चीज़ हमने आज इसमें की हैं। आई होप आपको फीचर्स काफ़ी यूज़फुल लगेंगे, काफ़ी अच्छे से समझ में आएंगे। वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पर आप हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ हमारे नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाएं ताकि फ्यूचर में हमारी सारी टैली के रिगार्डिंग और कोर्सेज के रिगार्डिंग वीडियोस की अपडेट रेगुलर आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching.